Hello everyone, welcome back to our channel. तो हम पढ़ रहे हैं थर्मोडायनेमिक्स सेकेंड सीरीज ऊष्मागतिकी द्वितीय, जिसमें हम 10 वीडियो पहले से ही पढ़ चुके हैं। ये हमारा 11 वीडियो है जिसमें हम पढ़ेंगे आज मुक्त ऊर्जा तथा कार्यफलन, या है free energy and work function. तो देखिए, आप बहुत सारे बच्चे ऐसे ही कंफ्यूज रहते हैं कि ये क्वेश्चन किस तरीके से आता है। या तो केमिस्ट्री में क्वेश्चन सीधा डायरेक्ट टॉपिक से उठाकर पूछ देगा कि मुक्त ऊर्जा तथा कार्यफलन क्या है, इसका समीकरण व्युत्पन्न कीजिए, या क्या पूछता है कि जो समीकरण आया रहता है, जैसे कि हमारा अभी करेंगे सॉल्व तो आएगा आपका एक समीकरण आएगा del A equal to minus W, और एक और समीकरण आएगा del G minus del G equal to W minus P del V. तो ये दोनों समीकरण को क्या बोलेगा कि इसको सिद्ध कीजिए करके बोल देगा। तो इसी तरीके से ही केमिस्ट्री में क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ पे फिलहाल आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं कि क्या है क्वेश्चन, कैसे आएगा देख चुके हैं। तो एंथैल्पी एच, आंतरिक ऊर्जा ई तथा एंट्रोपी एस के अलावा दो और ऊष्मागतिकी फलन थर्मोडायनेमिक फंक्शन है जो थ, जो तंत्र की अवस्था पर निर्भर करता है, वे हैं कार्यफलन तथा मुक्त ऊर्जा। कार्यफलन तथा मुक्त ऊर्जा के लिए समीकरण व्युत्पन्न करते समय हम क्या करेंगे, ई, एच तथा एस का उपयोग करते हैं। तो हम पहले से ही ये प्रूव कर चुके हैं कि जो हमारा एस है, एंट्रोपी है, ई है और एच है, आंतरिक ऊर्जा और क्या है, एंथैल्पी है, ये सभी क्या होते हैं, अवस्था फलन होते हैं करके प्रूव किए हैं, अवस्था फलन होते हैं। ठीक है, तो इनके जैसे ही हमारा एक और आया है कार्यफलन ए या डब्लू, और क्या है, मुक्त ऊर्जा जी, ये भी क्या होते हैं, अवस्था फलन या स्टेट फंक्शन होते हैं। तो उनके जैसे ही यहाँ पे भी हमें इनको कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो यही क्वेश्चन में भी आता है कि किस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं, बताइए, इसके लिए समीकरण बताइए। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे कार्यफलन या Work Function का। तो कार्यफलन या Work Function का हम कैलकुलेट, कैलकुलेशन देखेंगे, जिसमें है हमारा हेल्महोल्ट्ज मुक्त ऊर्जा। या ये क्वेश्चन भी ये आ सकता है कि हेल्महोल्ट्ज मुक्त ऊर्जा का समीकरण व्युत्पन्न कीजिए या कार्यफलन का समीकरण व्युत्पन्न कीजिए। ये हुआ क्वेश्चन। तो अब सॉल्व करते हैं इसका कैसे करेंगे। तंत्र के कार्यफलन, आंतरिक ऊर्जा तथा एंट्रोपी में संबंध दर्शाया गया है। तो कैसे संबंध तीनों में दर्शा सकते हैं उसको देखते हैं। तो यहाँ पे इक्वेशन लिखते हैं क्या क्या है संबंध, A equal to E minus T S, इसके द्वारा हम संबंध दर्शा सकते हैं। इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन। किसके किसके बीच संबंध है ये, आपका कार्यफलन, आंतरिक ऊर्जा तथा एंट्रोपी में संबंध, और साथ में क्या है, टेम्परेचर में भी है। तो इनको संबंध दर्शाने के लिए एक इक्वेशन दे दिए हैं, इक्वेशन नंबर वन। ये हुआ।
तो इक्वेशन नंबर वन, चूँकि ई, टी तथा एस का मान तंत्र की अवस्था पर निर्भर करता है, इसलिए ए का मान भी तंत्र की अवस्था पर ही निर्भर करेगा। हम पहले ही डिसाइड कर चुके हैं कि अगर ये तीनों का तीनों अवस्था वाला है तो ये हमारा ए भी क्या हो जाएगा, अवस्था फलन ही होगा। माना कि किसी समतापी प्रक्रम में प्रारंभिक अवस्था में कार्यफलन ए वन है, इसको सुधारिए, कार्यफलन ए टू है, प्रारंभिक अवस्था में कार्यफलन ए टू है, मतलब कि ये ए वन हो जाएगा प्रारंभिक अवस्था के लिए। तो प्रारंभिक और अंतिम अवस्था के लिए जो इक्वेशन नंबर वन आया था उसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको यहाँ पे लिखते हैं, क्या क्या है, A A one equal to E one minus T S one. और टी को क्यों हम वन नहीं लिख रहे हैं, देखिए यहाँ पे मैं लिखी हूँ समतापी प्रक्रम, तो समतापी प्रक्रम मतलब कि डेल टी इक्वल टू क्या होता है, ज़ीरो होता है या कोई चेंज नहीं होता। तो टी यहाँ पे टी ही रखे, टेम्परेचर ही रखे हैं, ज़ीरो नहीं रख रहे हैं। ये प्रारंभिक के लिए हो गया, इसको मान लेते हैं हम। और देखो यहाँ पे ये अंतिम अवस्था के लिए हो जाएगा A two E two minus T S two, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू और इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर हम थ्री। प्रारंभिक और अंतिम अवस्थाओं में कार्यफलन ए वन और ए टू आ गया हमारा। तो अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इक्वेशन, अच्छा ये इक्वेशन टू एंड थ्री से दोनों को देखते हैं हम क्या हो जाएगा। देखो हम ए टू जैसे कि रखें यहाँ पे A two minus A one equal to E two, E E को एक साथ रख देते हैं, E two minus E one और माइनस क्या हो जाएगा, टेम्परेचर एक ही है, और S two minus S one हो जाएगा। ये नया आपका समीकरण ले लेगा, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर हम फोर। तो देखिए हम जब प्रारंभिक और अंतिम अवस्था या अंतिम अवस्था माइनस प्रारंभिक अवस्था करते हैं तो इसको हम क्या से शो कर सकते हैं, डेल ए से शो कर सकते हैं ना। ये हो गया डेल ए, इसको हम क्या से शो कर सकते हैं, डेल ई से शो कर सकते हैं। वैसे ही टी को टी से रख देते हैं टेम्परेचर, और एस को क्या से शो कर सकते हैं, डेल एस शो कर सकते हैं। ये हुआ, इसको मान लेते हैं हम इक्वेशन नंबर फाइव। ये हुआ तो नया इक्वेशन जनरेट हो गया, इसको हम एक डिब्बे में बंद कर लेते हैं फिलहाल अभी। तो इक्वेशन नंबर फाइव में क्या क्या बोला जा रहा है उसको देखते हैं। इक्वेशन नंबर फाइव में जो डेल ए लिखा है वो कार्यफल में वृद्धि है, डेल ई लिखा है वो आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि है, और डेल एस लिखा है वो तंत्र की एंट्रोपी में वृद्धि है। तो यहाँ पे क्यू स्थिर ताप पर उत्क्रमणीय परिवर्तन के समय तंत्र द्वारा ली गई ऊष्मा है, ये हुआ। तो अब देखो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, तो डेल एस जो तंत्र के द्वारा ली गई ऊष्मा है बोला गया है, तो del S equal to Q minus Q by T होता है। तो क्यू क्या बोला गया है, स्थिर ताप पर उत्क्रमणीय परिवर्तन के समय तंत्र द्वारा ली गई ऊष्मा है, क्योंकि ली गई ऊष्मा को हम क्या कर सकते हैं, पॉजिटिव में शो कर रहे हैं तो ली गई ऊष्मा को पॉजिटिव में ना करके वहाँ पे क्या करेंगे, नेगेटिव में। तो नेगेटिव और पॉजिटिव का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो देखिए, तो ली गई ऊष्मा है तो यहाँ पे फिलहाल अभी चेंज नहीं किया गया है कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव है करके। तो हम क्या बोल सकते हैं, इसको अगर हम, मैं इसको टी को इधर ले आती हूँ तो क्या हो जाएगा नया equation, T del S equal to Q हो जाएगा। ये हुआ। तो हमारा एक इक्वेशन आया था डेल ए, तो देखिए एक इक्वेशन क्या था, डेल ए इक्वल टू हम del E minus T del S, ये भी रख सकते हैं चेंज के लिए। तो इसमें हम टी डेल एस का मान रख देते हैं तो क्या आ जाएगा हमारा नया equation, del A equal to del E और टी डेल एस के मान में क्यू रख देते हैं। तो देखो अभी हम क्या बोले थे, क्यू स्थिर ताप पर उत्क्रमणीय परिवर्तन के समय तंत्र द्वारा ली गई ऊष्मा है। तो ली गई ऊष्मा है मतलब कि यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव नहीं किया था, यहाँ पे नेगेटिव किसके पे आ रहा है हमारा, यहाँ पे इक्वेशन पे समीकरण पे मान रख रहे हैं तो आ रहा है, ये हुआ। तो ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से क्या होता है, यहाँ पे लिख सकते हैं हम, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से। तो ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम क्या है, del E equal to Q minus W है, यही था। तो Q minus W, अगर हम इसको माइनस डब्ल्यू को एक साइड ले लेते हैं और इन दोनों को एक साइड, तो क्या हो जाएगा, माइनस क्यू हो जाएगा, ये हुआ। तो अब क्या कर देंगे, देखिए इसको मान लेते हैं हम इक्वेशन नंबर जितना भी क्या है, कितना वाला था, मान लेते हैं ए, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर ए में डेल ई माइनस क्यू का मान रखने पर, तो इक्वेशन नंबर कर देते हैं हम, इसको बी रख देते हैं। तो इक्वेशन ए एंड बी से लिखो यहाँ पे, इक्वेशन ए एंड बी से। तो फिलहाल देखो क्या हो जाएगा, डेल ए और माइनस ये डेल ए तो था ही, इक्वल टू मान क्या था, डेल ई माइनस क्यू था, तो डेल ई माइनस क्यू का मान यहाँ पे क्या आया है, माइनस डब्ल्यू आया है, तो इसलिए माइनस डब्ल्यू यहाँ पे पुट कर दिए हैं। तो ये हमारा नया इक्वेशन आ गया कि यही क्वेश्चन भी आता है, del A equal to minus W सिद्ध करिए। तो ये थ्योरी में कैसे लिखेंगे उसको देखेंगे। अतः स्थिर ताप पर किसी प्रक्रम में कार्यफलन ए में होने वाली कमी तंत्र द्वारा किए गए अधिकतम कार्य के बराबर होता है। या तो ये वाला सेंटेंस पूछ देगा कि कार्यफलन ए में होने वाली कमी तंत्र द्वारा किए गए कार्य के अधिकतम कार्य के बराबर होती है, सिद्ध कीजिए करके। तो क्वेश्चन आपका वही देता है, या तो टॉपिक को उठाएगा या तो लास्ट का टॉपिक पूछता है कि जो सिद्ध हुआ रहता है उसको तो सिद्ध करिए करके। तो ये इस तरीके से क्वेश्चन आता है कार्यफलन में। अब दूसरा क्या है हमारा, दूसरा देखते हैं मुक्त ऊर्जा फलन।
तो इसको भी जैसे कि यहाँ पे हम सिद्ध किए हैं वैसा ही इसको भी ले लेते हैं, हम प्रूव करते हैं। तो मुक्त ऊर्जा फलन या क्या बोलते हैं, Free Energy फंक्शन। तो मुक्त ऊर्जा फलन या इसको हम गिब्स मुक्त ऊर्जा के रूप में लेंगे। तो पूछा जाए क्या जाएगा क्वेश्चन, मुक्त ऊर्जा फलन क्या है, डिस्क्राइब करिए करके पूछेगा, समीकरण व्युत्पन्न कीजिए, या क्या बोलेगा, गिब्स मुक्त ऊर्जा या गिब्स Free Energy का समीकरण लिखिए या समीकरण व्युत्पन्न करिए करके, इस तरीके से क्वेश्चन आएगा। तो देखते हैं, किसी तंत्र की मुक्त ऊर्जा एंथैल्पी, यहाँ पे एंथैल्पी है, ये इधर उधर हो गया है, चलो एंथैल्पी तथा एंट्रोपी में निम्न संबंध। अब क्या क्या में पूछा बोला गया है, मुक्त ऊर्जा, एंथैल्पी और एंट्रोपी तीनों में संबंध दर्शाने के लिए जो फार्मूला है उसको लिखने के लिए बोला गया है। तो G equal to H minus T S होता है, ये भी आपका G is equal to H minus T S, तो ये होता है आपका मुक्त ऊर्जा का फार्मूला। तो हम क्या बोल सकते हैं, कार्य फलन के समान मुक्त ऊर्जा भी अवस्था फलन या स्टेट फंक्शन है। यदि स्थिर ताप टी पर तंत्र की प्रारंभिक अवस्था में मुक्त ऊर्जा जी वन, ये जी वन है, तथा अंतिम अवस्था में मुक्त ऊर्जा जी टू है, तो क्या हो जाएगा, ये वाला जो इक्वेशन नंबर हम लिए थे, इक्वेशन लिए थे, वो प्रारंभिक और अंतिम अवस्था के लिए क्या हो जाएगा, G one equal to H one minus T, समतापी है इसलिए टी से लिख रहे हैं, और ये एस वन, और ये क्या हो जाएगा, G two equal to H two minus T S two. इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। प्रारंभिक और अंतिम अवस्था के लिए हो गया। तो अब हम यहाँ पे इक्वेशन क्या लिख लेते हैं, इक्वेशन वन एंड टू से, तो दोनों से क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा हमारा G two, G two minus G one equal to H two minus H one minus T S two minus S one. जैसे कि हम क्या लिए थे, कार्यफलन के लिए लिए थे, वर्क फंक्शन के लिए, वैसे ही यहाँ पे हम Free Energy फंक्शन के लिए ले रहे हैं। ये हो गया। तो अब इसको हम चेंज कर सकते हैं डेल जी से, इसको क्या से चेंज कर सकते हैं, एच से, यहाँ पे डेल एस से कर सकते हैं। ये हुआ। इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर हम, सॉरी इक्वेशन नंबर हम क्या मान लेते हैं, थ्री मान लेते हैं। ये हुआ, एक इक्वेशन आ गया इक्वेशन नंबर थ्री। अब इस इक्वेशन में स्थिर दाब पर लेते हैं, क्या ले लेते हैं यहाँ पे, स्थिर दाब पर, स्थिर दाब पर, तो स्थिर दाब पर एक आता है del H is equals to del E और है हमारा plus P del V, enthalpy का फार्मूला है ये। ये हुआ। तो डेल एच यहाँ पे दिख रहा है, तो इस डेल एच में ये डेल एच का मान पुट कर देते हैं, तो लिख लेते हैं, फिर इक्वेशन नंबर इसको दे देते हैं फोर। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे इक्वेशन फोर का मान इक्वेशन थ्री में रखने पर रखने पर। तो क्या रहेगा, इक्वेशन थ्री में रख देंगे तो पहले क्या था हमारा, देखिए डेल जी इक्वल टू यहाँ पे ये वाला मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा, del E plus P del V minus T del S. हमारा नया इक्वेशन आ गया, इक्वेशन नंबर फाइव ये आया। अब इसके बाद कैसे सॉल्व करना है, अब द्वितीय नियम लगाना पड़ेगा। तो इसको ऐसे रखते हैं, अब लिखते हैं यहाँ पे ऊष्मागतिकी के द्वितीय नियम से, द्वितीय नियम से तो क्या है हमारा del E minus T del S equals to del A, ये हुआ। तो del G is equals to क्या हो जाएगा, del G del A plus P, sorry यहाँ पे पी है, प्लस पी डेल वी हो जाएगा। ये होगा। ऐसा क्यों होगा हमारा कि, कि यहाँ पे देखिए इसको हम इसका मान रखें तो ये वाला अगर हम करें तो डेल ई और minus T del S equals to क्या हो जाएगा, del G plus P del V होगा। तो इसी का मान पुट किए हैं तो ये हो जाएगा हमारा नया इक्वेशन, ये हो गया नया इक्वेशन। तो इसमें अब इसको इक्वेशन नंबर कितना देने, सिक्स दे देते हैं, ठीक है। ऊष्मागति के द्वितीय नियम से इस तरीके से आएगा हमारा। तो इसका मान क्या था हमारा, डेल जी था, इसे पुट कर दिए हैं। तो del E minus T del S किसका मान रहेगा उसको देखते हैं। तो अब देखो, अब एक हम कार्यफलन का जब ले रहे थे तो एक डिस्क्राइब किए थे del A equal to minus W, ये वाला प्रूफ किए थे ना। तो डेल ए के जगह यहाँ पे माइनस डब्ल्यू पुट कर देते हैं। तो इक्वेशन नंबर चलो लिखते हैं यहाँ पे, फिर इसको मान लेते हैं equation number seven. Equation seven का मान इक्वेशन सिक्स में रखने पर ये होगा। तो फिर हमारा नया इक्वेशन क्या हो जाएगा, del G equal to minus W plus P del V, ये हो गया। तो देखो अब हम जनरली डेल जी जो होता है वो नेगेटिव टर्म में देख के हम सीख गए हैं, तो इसको क्या कर देंगे, इसको नेगेटिव, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, तो क्या हो जाएगा ओवरऑल इक्वेशन हमारा डेल जी माइनस हो जाएगा इक्वल टू माइनस माइनस आपका प्लस हो जाएगा ये, और ये क्या हो जाएगा माइनस पी डेल वी। तो ये प्लस है उसको साइन को नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा हमारा। तो एक नया इक्वेशन आ गया गिब्स Free Energy के या Free Energy फंक्शन के रूप में, गिब्स Free Energy फंक्शन के रूप में। तो इसी को हमें प्रूव करना था। और क्या बोल सकते हैं हम, कि जहाँ डेल पी भी स्थिर दाब पर तंत्र द्वारा प्रसार में किया गया कार्य है, अतः समीकरण से स्पष्ट है कि स्थिर ताप एवं दाब पर मुक्त ऊर्जा में कमी del G negative minus del G negative प्रसार द्वारा होने वाले कार्य को छोड़कर यह अधिकतम कार्य है जो तंत्र से प्राप्त किया जा सकता है। इसको भी पूछ सकता है कि स्थिर ताप एवं दाब पर मुक्त ऊर्जा में कमी प्रसार द्वारा होने वाले कार्य को छोड़कर यह अधिकतम कार्य है जो तंत्र से प्राप्त किया जा सकता है, क्यों करके, तो ये आ सकता है। अब देखो थोड़ा सा हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे कि जो भी आपका W minus P del V था को हम क्या बोल सकते हैं, को कुल कार्य या क्या बोलते हैं नेटवर्क, नेटवर्क कहते हैं। और ये डाटा वाला नेटवर्क नहीं है ना, ये डाटा वाला नेटवर्क नहीं है, कुल कार्य वाला है। तो del minus del G equal to कुल कार्य लिख सकते हैं, क्योंकि हमारा इक्वेशन क्या आया था, देखिए यहाँ पे ये वाला था, तो इसके जगह क्या लिखना है हमें, W minus P del V के जगह कुल कार्य लिखना है, तो minus del G equal to कुल कार्य नेटवर्क लिख सकते हैं। तो हम बोल सकते हैं अतः स्थिर ताप एवं दाब पर मुक्त ऊर्जा में कमी कुल कार्य के बराबर होता है। ये बहुत बार पूछा है कि क्वेश्चन क्या था, स्थिर ताप एवं दाब पर मुक्त ऊर्जा में कमी कुल कार्य के, कुल कार्य के बराबर होती है, स्पष्ट कीजिए या समीकरण व्युत्पन्न कीजिए। तो आपको यहाँ तक समीकरण व्युत्पन्न करना है। तो दो यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं, या सीधा आपको क्या बोलेगा, कार्यफलन और मुक्त ऊर्जा के लिए समीकरण व्युत्पन्न कीजिए, या ये दोनों को अलग-अलग करके क्वेश्चन दे सकता है। तो इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ताप तथा दाब का कार्यफलन पर प्रभाव के साथ, या effect of temperature and pressure on work function के अनुसार। धन्यवाद।